क्या नीट परीक्षा दोबारा होगी या नहीं? दोस्तों, इसी नीट परीक्षा को लेकर एक और बहुत बड़ा जो मुद्दा उठ चुका है। जैसे ही दोस्तों नीट परीक्षा को रद्द करके सरकार ने 11 अगस्त 2024 तारीख जो थी फाइनल कर दी थी कि इस तारीख को आपका जो reneet होना है। उसके बाद दोस्तों काफी सारे विद्यार्थी जो सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुके हैं और उनका कहना है कि reneet को जो है रद्द नहीं किया जाए, यानी दोस्तों नीट परीक्षा जो रद्द नहीं किया जाए, दोबारा कोई भी एग्जाम इसका नहीं होना चाहिए। और दोस्तों इसके पीछे की क्या मुख्य वजह है वो हम आपको सारी जानकारी इस एक ही वीडियो में स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं। सो प्यारे साथियों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें और आप चाहते हैं 2024 के अंदर नीट को क्लियर करना, तो एक बार इस चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को दोस्तों ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। दोस्तों क्या है आखिरकार मामला, आप देख सकते हैं। जैसे दोस्तों neet ug परीक्षा 2024 को जो रद्द करके नए सिरे से परीक्षा करना, कराने का जो विरोध उठा, उसी बीच दोस्तों गुजरात के छप्पन विद्यार्थी जो है सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुके हैं, क्योंकि दोस्तों इन विद्यार्थियों का नीट में जो है सिलेक्शन हो चुका था और अब इनका कहना है अगर सरकार दोबारा एग्जाम करवाती है या इस एग्जाम को कैंसिल करती है तो हमारे साथ या हमारे भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है। वो दोस्तों ऐसे हो रहा है कि छप्पन विद्यार्थियों का सिलेक्शन जो हो चुका था और ये वो विद्यार्थी है जो सुप्रीम कोर्ट जाके और एनटीए की ओर सरकार की ओर गुहार लगा रहे हैं कि नीट परीक्षा को रद्द नहीं किया जाए। अगर आपको नीट reneet करवाना है तो आप कोई दूसरा विकल्प ढूंढे और हम जो सेलेक्ट हो चुके हैं हमें जो है इस जो सेलेक्ट होने का जो हमारा जो दोस्तों हक है उसको जो है ना छीना जाए। यानी दोस्तों हम दोबारा नीट नहीं देंगे और ना ही रद्द करने की मांग उठाते हैं और ना इसको जो है रखने की मांग उठाते हैं। हमें बस हमारी सीट चाहिए और हम ऑलरेडी सिलेक्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों इसी को लेकर काफी सारे विद्यार्थी यहाँ आप देख सकते हैं पैंसठ विद्यार्थी पहुंच चुके हैं। दोस्तों एक बार तो सरकार ने इसकी reneet की जो तारीख जो फाइनल कर दी है 11 अगस्त 2024। अब दोस्तों आप क्या चाहते हैं, अगर आप reneet दोबारा चाहते हैं तो एक बार वीडियो के कमेंट में re neet 2024 जरूर लिखें। और दोस्तों आप reneet नहीं चाहते हैं तो आप reneet या no re neet 2024 दोस्तों एक बार कमेंट में आप जरूर लिखें, ताकि हमें आपके जो है सारे जो मांग है वो दोस्तों हम तक पहुंचे और हम सारी जो मांगों को इकट्ठा करके फिर एक बार जो है सरकार के सामने और कोर्ट के सामने इसको जो है चुनौती को जो है स्वीकार जो है करते हुए पेश करें। तो प्यारे साथियों कैसी लगी आपको आज की जानकारी? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। और दोस्तों आपकी क्या राय है, आप reneet को जो है रद्द करवाना चाहते हैं या नहीं? दोस्तों जो भी आपकी राय है आप एक बार कमेंट में जरूर बताएं। और नीट से जुड़ी कोई भी अपडेट आप सबसे पहले पाना चाहते हैं तो दोस्तों एक बार चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कीजिएगा। सो आज के लिए धन्यवाद।